बाइक चोरी कर बड़े आराम से घूम रहा था। उसे कहां पता था कि तीसरी आख ने उसे कैद कर लिया है। घर में लगे CCTV फुटेश के आधार पर बाइक मालिक सुरेश चंद्र महतो उसे ढूंड रहे थे। उनके कान में किसी ने एक हलकी सी फोक मारी और चोड धरा गया। ग्रामेडों के सामने उसने तब सारे राज उगले जब पेड़ से बांद उससे सवाल किये गए। उसने अपने तीन साथियों परमवी, संतोष और राहुल के कहने पर बाइक चुराने के बात कबूली। उसके बयान पर पुलिस बाकी आरोपियों की तलाश में जुट गई है। सभी आरोपी बोकारों के आदर्श नगर के ही रहने वाले हैं। चौरी की इस वारदात को एक जुलाई को बोकारों के पिंडरा जोरा थाना शेत्र के बर्टान में अंजाम दिया गया था। देखे, सुने, समझे, क्या बोले बाइक मालिक, पुलिस और चौरी का आरोपी। लड़का असानी से लेके यहां से इमली पेट तक दिखाई पड़ रहा है कि बाइक लेके जा रहा है। उसके बाद हमनों खोज बीन चारों तरफ किये नहीं पता चला उसके बाद हमनों थाना गये थाना में अखाई वर किये जबकि इस्पेक्टर खुद यहां आके पेंड ड्राइब भी ले गये सीसीटी केमरा भी मेरा देखा मोबाइल में हम वार्षप किये हुए थे दो गाहों से चपटना से वोकारों बिल्ये प्रस्थान किया है जैसे वहां वायत बैपास से उनको हम पिछा किये वहां तो आदमी को हम रखे थे आपना नीजी आदमी हम बेता भी था साथ में तू परते करते कुछ दूर बीच आये तो उसको हम हाथ जैसे पकड़े पकड प्रस्थान कितने लोगों की समलित्ता इसमें बताई जाए हैं हम अपना मन से गारी नहीं ले गिए हम उधर से आ रहे थे काम करके सामुन फेक्टरी का पीछे से एक लड़का को बोला यह गारी हम नहीं ले जा रहे थे हैं कोहराम लाइब के लिए बोकारों से परमेश्वर मंडल की रिपोर्ट झाल झाल झाल